Good morning everyone. Good morning बच्चों, कैसे हैं आप लोग? How are you and how is your study? तो सभी बच्चे क्लास में आ जाएं। बच्चों क्लास आपकी लाइव हो चुकी है। <clears throat> And we are going to have this practice set number 31, and today we do have this again pedagogy practice for CTET, UPTET and SUPERTET. So basically we are taking here questions of pedagogy that have already been asked in your exam. So PYQs based on CTET we do have guys Chandan, Ruchi, Rakhi, Tishri, Riya, Swati, Yashika, Ved Pandey, Preeti, Krishna, Saima. Very good morning बच्चों जी। यशिका, आयुषी। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपने वर्क को और लेते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। तो आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन बच्चों है, देखो क्या लिखा है यहाँ पे, which pair constitutes types of cognitive style. Ji Shiva good morning. Okay बच्चों, okay Meenu, Suman, Shweta good morning बच्चों। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं, आंसर करें आप इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन यहाँ पे बना है हमारा, क्वेश्चन आप देखेंगे सब लोग क्या बना है, which pair constitute types of cognitive style. तो आपको कॉग्निटिव स्टाइल के बारे में यहाँ पे बच्चों बताना है। तो कौन से पेयर में, number 1 holistic and analytic, regressive and aggressive, product oriented, process oriented या फिर फॉर्मल इनफॉर्मल। तो आंसर क्या करेंगे सब बच्चे? ठीक है ठीक है, रिया 1, सुमाती 1, जी Akanksha very good morning, Ved Pandey. तो सब बच्चे जवाब दें क्या आंसर हमारा यहाँ पे होना चाहिए, what should be the answer. <clears throat> बच्चों अगर इसमें ध्यान से देखें तो कॉग्निटिव स्टाइल कौन शो करेगा हमारा, 1 ए आंसर आएगा, होलिस्टिक एंड एनालिटिक। करेक्ट बात है कि नहीं? तो चीजें एनालिटिक होंगी और होलिस्टिक होंगी, ये पेयर हमें कॉग्निटिव स्टाइल को कॉन्स्टिट्यूट करेगा।
क्या सब बच्चे समझ पा रहे हैं? अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 2, इन लिंग्विस्टिक्स। लिंग्विस्टिक्स में आप क्या देखते हैं, सिंटेक्स का क्या मीन्स है बच्चों? बेसिकली मैं बता दूँ, सिंटेक्स अगर हम देखें तो क्या बनता है, subject plus verb plus object. इसे बताने वाला हमारा सिंटेक्स होता है। यही सिंटेक्टिकल पैटर्न्स हैं, यानी किस सब्जेक्ट के साथ में क्या वर्ब होगी, क्या ऑब्जेक्ट होगा, ये कहानी हमें बनती है। <clears throat> तो बताइए इस बेस पे सिंटेक्स को आप कैसे दिखाएँगे? लिंग्विस्टिक्स अगर मैं कह दूँ, जिसमें हम लैंग्वेज के बारे में सीखते हैं, वो हमारा part of study is called linguistics. ठीक है जी, बहुत अच्छे, बिल्कुल बच्चों। अगर मैं देखूँ लिखा है study of principles of sentence construction, analysing the meaning of sentence. Meaning of sentence दिखाएँगे तो बच्चों कहाँ पे चले जाएँगे हम, एक तरह से, अ, मॉर्फीम में rules of how sentence are transformed बन सकता है। Study of the idiom security, ये कोई बात ही नहीं बनी, तो आंसर इसमें 1 जाएगा आपका। Study of principles of sentence construction, study of the principles of sentence construction, यानी सेंटेंस को हम कैसे कंस्ट्रक्ट करते हैं, कैसे बनाते हैं। जी बिल्कुल सही है प्रीति। <clears throat> डन हो गया बच्चों, तो आंसर आपका 1 जाएगा। एक बात मैं आपको बता दूँ, यही वर्ड जो सिंटेक्स है कैसे लिखा हुआ आता है, ऐसे आता है सिंटेक्टिकल पैटर्न्स, सिंटेक्टिकल पैटर्न्स। तो उनको भी बच्चों कैसे देखेंगे, इसी तरह से आप देखेंगे। सिंटेक्टिकल पैटर्न्स भी यही होते हैं जिसमें हम एक सेंटेंस के कंस्ट्रक्शन की बात को करते हैं और उसमें उन रूल्स को, प्रिंसिपल्स को लगाते हैं। सी अगर मैं कहूँ तो सी क्या लिखा है यहाँ पे, rules how sentence are transformed. हम ट्रांसफॉर्म करने की बात नहीं कर रहे हैं, ट्रांसफॉर्म करना होता है उनका एक तरह से रूप बदलना। यहाँ पे लिखा प्रिंसिपल सेंटेंस कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्शन और ट्रांसफॉर्मेशन में काफी फर्क है। कंस्ट्रक्शन होता है खाली उनको बनाना, ट्रांसफॉर्म होता है उनको ट्रांसफॉर्म करना। ठीक है शिवा, अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों। व्हेन रीडिंग टू एनकोड, इसका मीन्स क्या बनेगा? व्हेन रीडिंग टू एनकोड, बच्चों मैं आपको बता दूँ कि अक्सर हम जब किसी को मैसेज भेजते हैं तो उस मैसेज को हम कोड में बदल देते हैं। कोड में बदलने का मीन्स है, जैसे आपको किसी को आई लव यू कहना है तो सेंसिटिव मैटर है, सेंसिटिव मैसेज है, तो आप इसे किसमें बदल देते हैं? 143 में। मैसेज को 143 में बदलना एनकोडिंग कहलाता है। इसको हम कहते हैं बच्चों एनकोड, किसी कोड में बदलना। सामने वाले को 143 मिला, उसने इसका मीन्स क्या निकाल लिया, आई लव यू। तो बच्चों ये क्या हो गया, डिकोड करना, ये डिकोड है। इसका मतलब किसी इंफॉर्मेशन को कोड में बदलना। अब देखो यहाँ पे when reading to encode means, आप खुद बताओ, गैदर रेलिवेंट इंफॉर्मेशन या convert graphic medium into visual medium and vice versa, hide additional communication या express meaning in different formats. बताइए बच्चों क्या बनाएँगे आप इसमें से?
Express meaning, okay okay, लेकिन ये तो कोई बात नहीं बना। डिफरेंट फॉर्मेट्स में, डिफरेंट फॉर्मेट्स में बच्चों कैसे बदलोगे? ये देखो यहाँ पे क्या लिखा है सेकंड नंबर पे, convert graphic medium into visual medium. इसका मीन्स क्या बना? ग्राफिक, भाई ये 143 क्या है, ग्राफिक तो हो गया एक तरह से, आपने इसको लिख दिया ग्राफिक यानी कि चेंज कर दिया, इसको विजुअल मीडियम में बदलना। विजुअल कैसे होगा? इस तरह से। ये जो सेंटेंस है ये विजुअल ही तो है बच्चों, ये विजुअल, विजुअल को आपने ग्राफिक में बदला, ग्राफिक को फिर विजुअल में बदला, ये चीज आपकी क्या कहलाएगी? एनकोड कहलाएगी, उसको कोड में बदलना, तो आंसर आपका 2 बन जाएगा। तो ये चीजें बड़ी ध्यान से आपको देखनी है। मतलब लग रहा है हमें कि express meaning in different formats, formats क्या होते हैं आप समझ सकते हैं, पीडीएफ का एक फॉर्मेट है बच्चों, पीपीटी का एक फॉर्मेट है, वो फॉर्मेट हो गए अलग-अलग। तो ऐसा नहीं कर रहे, बल्कि हम क्या कर रहे हैं, ग्राफिक मीडियम को चेंज कर रहे हैं विजुअल मीडियम में, है ना। अगले क्वेश्चन पे आएँगे आप लोग, which pair of words has the same sound. देखो बच्चों सेम साउंड करने का मीन्स क्या बना है यहाँ पे, rice rise, here where, copy apostrophe, bear bear. बताइए किसको आंसर करेंगे आप, कौन से वर्ड में यहाँ पे सेम साउंड है? और देखो सेम साउंड भी कहाँ पे, एंडिंग में कह रहा है बच्चों, same sound ending. All right बच्चों मैं बता दूँ ये जो डी है इसमें सेम साउंड नहीं है, बेर बेर में सेम साउंड नहीं है, काफी डिफरेंट है दोनों के प्रोनाउंसिएशन। कह रहा है, ये भी ध्यान देना है आपको, सेम साउंड है सिर्फ या सेम साउंड एंडिंग है, एंडिंग कह रहा है। देखो आप यहाँ पे देखो हेयर वेयर, तो हेयर ऐसे पढ़ेंगे, हेयर और वेयर, वेयर, तो बच्चों अर अर कहाँ पे आ गया बाद में, तो ये वाला बनेगा आपका हेयर और वेयर। अगर वो खाली पूछता सेम साउंड तो आप इसको कह सकते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या है हेयर, एंडिंग में आपको देखना है। इसका मतलब एंडिंग देखने का मीन्स है ऐसे वर्ड्स जो बच्चों राइमिंग वर्ड होंगे, उसने इसके थ्रू आपसे राइमिंग वर्ड्स को पूछा है, क्वेश्चन ये हुआ तो आंसर आपका सेकंड बनेगा। बोलो ये बात समझ में आ गई कि नहीं आपको? हाँ जी, इसका भी ध्यान रखना है कि वो आपसे राइम कहाँ पे करा रहे हैं। अब इसको देखेंगे सब बच्चे, note taking and storing skills are examples. भी किसके एग्जाम्पल हैं? समराइजिंग के, मैपिंग के, रिड्यूसिंग अ पैसेज लेंथ या बच्चों एक्सपेंडिंग एन आइडिया। किसका बनाएँगे आप?
हाँ बिल्कुल शिवा, देखो ये तो प्रैक्टिस है बेटा, ये तो प्रैक्टिस है, इसको बस तैयार करना है और तरीके आपको पता चल ही रहे, क्वेश्चन ऐसे ही रहेंगे अराउंड, तो आप इनके बढ़िया आंसर कर सकते हैं वहां पे। ओके, कुछ बच्चे टू बता रहे हैं, कुछ डी बता रहे हैं, ए भी बता रहे हैं। अब आप ये देखो, जब आप नोट टेक करते हो, नोट टेक कैसा होता है बच्चों, लेक्चर के थ्रू, और स्टोरिंग आप उन्हें स्टोर करते हैं, तो ये चीजें एक्सपेंड तो नहीं करेंगे आइडिया को, रिड्यूस भी नहीं करेंगे पैसेज लेंथ को, मैपिंग भी नहीं, ये समराइजिंग बनेगा। नोट टेकिंग और स्टोरिंग स्किल्स बेसिकली समराइजिंग है, आप छोटे में उनको लिखते हैं, बहुत एक्सपेंड नहीं करते, शॉर्ट में लिखते जाते हैं, तो आंसर बच्चों आपका ए बनेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे आप लोग, if the piece of writing is brief, मतलब वो छोटा है, कंप्लीट है, इन द थर्ड पर्सन है, विदाउट डिग्रेशंस एंड इमोशनल ओवरटोन्स है, लॉजिकली अरेंज्ड है, तो बच्चों क्या कहलाता है? कल भी आपने ऐसा ही क्वेश्चन किया था, क्या ये क्लासिफाइड एडवर्टाइजमेंट कहलाएगा, मेमोरेंडम, रिपोर्ट या बच्चों न्यूज़पेपर आर्टिकल? फाइव का ओके ठीक है, फाइव का ए बिल्कुल ठीक है, काजल, चांदनी, पूनम, मीनू, सुमन जी, राजंती बिल्कुल सही आपने आंसर दिया है राजंती, बहुत अच्छे। बाकी बच्चे बताएं, आंसर करें। सीधी सी बात है बच्चों, थर्ड पर्सन में होने का मतलब क्या है, वो एक रिपोर्ट है और वहां पे डिग्रेशन या फिर इमोशनल ओवरटोन्स नहीं है, तो आंसर आपका थ्री बनेगा। तो ये देखो क्वेश्चन रिपीट हुआ था आपका, जो कहते हो, it was a repeated question बच्चों। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आप आएंगे, अब जरा स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन देखेंगे। कहता है in the following statement who intended to go on a field trip with our teachers. ये हु है यहाँ पे, who, who intend to go मतलब कौन जाना चाहता है टीचर्स के साथ फील्ड ट्रिप पे। This is our plan, which is a reference word. वो बेसिकली इसमें आपसे रेफरेंस वर्ड पूछ रहा है। बच्चों आप खुद बताओ मुझे रेफरेंस क्या होता है। आप अगर जॉब के लिए जाते हो और कोई आपका रेफरेंस दे या आप किसी का रेफरेंस दो, तो देखो कैसे रेफरेंस होता है। आप कहते हो इसको ले लेना भाई, इस पर्सन को लेना ही ज्यादा अच्छा है, ये रेफरेंस हो गया। अब देखो इसमें देखो क्या लिखा है, हु, सॉरी ये वी है बच्चों, we, we intend to go on a field trip with our teachers, this is our plan. तो ये जो दिस वर्ड है किसकी तरफ इशारा कर रहा है, अवर प्लान की तरफ। तो दिस यहाँ पे बच्चों क्या बन गया आपका रेफरेंस वर्ड, तो आंसर आपका टू बनेगा। बहुत अच्छे बच्चों, बिल्कुल सही है। तो अगर मैं बताऊं आपको रेफरेंस वर्ड कैसे बनेंगे, दिस होगा बच्चों, दैट होगा आपका, दीज होगा आपका, दोज बनेगा, सच बनेगा, है ना। इस तरह के एडजेक्टिव सारे कैसा बनाएंगे, रेफरेंस बनाएंगे। और ये प्रोनाउन की तरह से बेसिकली, जब ये प्रोनाउन की तरह से यूज होंगे तो, और एडजेक्टिव भी होंगे तो।
क्योंकि दोनों ही तरह से यूज हो सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब बच्चों असेस करना है स्पीकर 1 एंड 2 को। Assess the two samples your students have used while writing. Writing करते हुए उन्होंने इनको यूज किया है। पहला है बच्चों हाउ आइसक्रीम इज मेड, ये टाइटल किसका लिखा है? रेसिपी का, किसी खाने की रेसिपी का टाइटल। हमने कहा बिल्कुल ठीक है भाई, how ice cream is made. Second है आर यू स्ट्रेस फ्री। तो बच्चों देखो पहले वाले में इसकी कमी है, यहां पे ये वाला साइन होना चाहिए था, आर यू स्ट्रेस फ्री, क्या आप स्ट्रेस फ्री हैं, ये बिल्कुल सही है। ये किसमें, स्किल बुक का टाइटल है, लाइफ स्किल का। तो अगर मैं देखूं तो बच्चों पहला गलत है और दूसरा सही है, तो पहले को गलत कहेंगे। तो आप देखो क्या बनाएंगे इसमें, सैंपल 1 इज इनकरेक्टली कंस्ट्रक्टेड वाइल सैंपल 2 इज करेक्ट, ये आंसर बन जाएगा। तो आंसर क्या होगा आपका, 3। बहुत अच्छे बच्चों, पकड़ पा रहे हैं सब लोग। सिर्फ ये देखना है आपको जो सेंटेंस कंस्ट्रक्शन है स्पीकर 1 स्पीकर 2 का, क्या वो करेक्टली मैच कर रहा है, करेक्ट कर रहा है, बस उसी के अकॉर्डिंग आपको आंसर। कई बार वो कहते हैं किसके, आ, आ, क्वेश्चन, आ, मार्क्स डिडक्ट किए जाएं, तो भी यही बात बनेगी। तो आंसर बच्चों 3 जाएगा। क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे, देखो क्या लिखा है यहाँ पे, you ask what your country has done for you, I can answer with a question. क्या क्वेश्चन बनाया आपने, what have you done for your country, है ना। जब हमसे पूछा जाए तो बच्चों हम आंसर करते हैं तुमने देश के लिए क्या किया है। तो बताओ ऐसा स्पीच क्या कहलाएगा, प्रॉम्प्ट, एक्सप्लेनेटरी, रिटोरिकल या बच्चों स्टाइलाइज्ड। एग्जैक्टली 100% बच्चों थर्ड बनेगा, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर नहीं है, क्वेश्चन के लिए क्वेश्चन आपने बना दिया है। तो इट वुड बी इंटेरोगेटिव, या तो हम इसको इंटेरोगेटिव कहते हैं या बच्चों रिटोरिकल कहते हैं। तो ये रिटोरिकल इंटेरोगेटिव है, मतलब इसको एक दूसरा नाम जो दिया जाता है वो क्या दिया जाता है, रिटोरिकल क्वेश्चन, रिटोरिकल क्वेश्चन। और यही आपकी फिगर ऑफ स्पीच है वहां पे। ठीक है बच्चों, वेरी गुड। क्वेश्चन नंबर 10 देखेंगे सब लोग। देखो 10 क्या कहता है आपका, a fellow traveller at the airport has just finished reading the newspaper. एक फेलो ट्रेवलर ने पूरा कर लिया है पेपर, एंड यू वांट हिम और her to pass it on you, वो चाह, आप चाहते हो कि वो मुझे दे दे, तो आप कैसे उससे मांगोगे? Pass me the paper, paper pass कर तो ऐसा लगता है जैसे धमका रहे हो। Pass me the paper please, request कर रहे हो, बिल्कुल ठीक है। कैन यू पास, कैन कभी नहीं लगेगा बच्चों, कुड लगाएंगे आप, तो इसमें सबसे बेस्ट कुड बनेगा। आपने कल देखा था कि कुड से हम क्या बनाते हैं, कुड से हम रिक्वेस्टिंग चीजों को बनाते हैं मोर पोलाइटनेस के साथ, तो आंसर आपका 4 होगा। Could you possibly pass me the newspaper, है ना बच्चों। इसे सारी चीजें हो जाती हैं कि मतलब उसने पढ़ भी लिया है और पॉसिबिलिटी है या नहीं है, सब कुछ पूछ लिया आपने। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट को देखेंगे।
अब देखो 106 से 120 तक आपको आंसर देने। Person sitting behind you, a person sitting behind you in a cinema, movie देख रहे हैं सब लोग, आपके पीछे बैठा है, starts talking on the mobile phone and you want to tell him और हर टू स्टॉप। भाई वो बातें जोर जोर से कर रहा है, अपने घर वालों को धमका रहा है या फिर सड़क पे धमका रहा है किसी को, और आप मूवी नहीं देख पा रहे, तो आप कैसे उसको कहोगे भाई रुक जाओ, स्टॉप टॉकिंग सो लाउडली, ये तो बच्चों बड़ा खतरनाक हो गया। Please don't use mobile phone inside the theatre, बिल्कुल कह सकते हो। कांट यू, कुड यू, ये तीनों, ये दोनों ही गलत हैं। तो बच्चों ये सबसे बढ़िया बनेगा सेकंड वाला, है ना। Please don't use the mobile phone inside the theatre, आपने प्लीज का भी यहाँ पे यूज करते हैं तो पोलाइटनेस के साथ आप उसे कह रहे हैं। एग्जैक्टली बच्चों, तो आंसर आपका 11 का क्या बना है हमारा, सेकंड बी। अब 12 नंबर को देखेंगे, देखो बच्चों कितना बढ़िया क्वेश्चन है, एग्जाम्पलर ऑफ होमोनिम। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ होमोनिम क्या होते हैं। होमोनिम बच्चों वो वर्ड्स होते हैं जो जिनकी स्पेलिंग भी समान हो और बच्चों मतलब समान इनकी क्या होती है, एक जैसी क्या होती है, स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन, प्रोनाउंसिएशन है ना। और डिफरेंट क्या होता है बच्चों इनका, इनका डिफरेंट होता है मीनिंग। पकड़ में आ रही है बात आपको? मीनिंग डिफरेंट है, स्पेलिंग और प्रोनाउंसिएशन सेम है, ये होमोनिम होते हैं। और अगर मैं प्रोनाउंसिएशन सेम कर दूँ, स्पेलिंग डिफरेंट कर दूँ, अगर हम स्पेलिंग और मीनिंग दोनों डिफरेंट कर दें तब ये बच्चों होमोफोन बनता है। तो मैं आपको बताऊँ स्पेलिंग तो किसी की भी एक जैसी नहीं है, stock stock, stale stall, bear bear, ये, ये देखो कोई सा भी नहीं है, होमोनिम गलत है इसका, ये होमोफोन का क्वेश्चन है। होमोफोन, फोन का मतलब होता है साउंड। तो बच्चों इसमें सबसे बढ़िया आंसर आपका 1 आएगा। अच्छा ना ना ना, स्टॉक स्टॉक ध्यान से देखो बच्चों, जो स्टॉक और स्टॉक अगर देखें तो 4 भी बन रहा है बिल्कुल आंसर तो इसका। बियर बेयर नहीं बनेगा, सेकंड वाले में डिफरेंस है बच्चों, सेकंड वाला आपका अलग है, स्टेल स्टॉल अलग है, स्टॉक और आइल ये दोनों कहलाते हैं आइल, इनका प्रोनाउंसिएशन कैसे होता है आइल, आंसर यही है इसका। और स्टॉक स्टॉक भी बनेगा, ये भी बिल्कुल सही है बच्चों 4 नंबर, क्योंकि इनका भी स्टॉक है, ये दोनों स्टॉक की तरह से बोले जाएँगे। क्लियर हो रहा है सब बच्चों को? ये ऊपर वाला आपसे नंबर 1 पूछा गया है, इसको कैसे बोलते हैं आप, आइल। इस वाले का मतलब होता है बच्चों टापू, कोई अकेला टापू हो, और इसका मतलब होता है गलियारा, गलियारा, समझ रहे हैं आप लोग? तो ऐसे करके आप आंसर लगा सकते हैं। तो आंसर इसका 1 और डी दोनों बन गए। अब देखो ये लेक्सिकल वर्ड पूछ रहा है बच्चों, कल आपको बताया था लेक्सिकल वर्ड वो वर्ड होता है जो सेंटेंस का मीनिंग कैरी करता है। तो बताओ इनमें से कौन सा बनेगा, लव, इज, द या फिर माइट, कौन से वर्ड को आप लेक्सिकल कहेंगे बच्चों?
बोथ पेपर सेम डे होंगे। ये तो बेटा आपको वो आ चुका है ना रोल नंबर, उसमें आप चेक करेंगे। लव बिल्कुल सही है बच्चों, ये आपका वन बनेगा, आंसर आपका वन बनेगा, लव। क्लियर टू एवरीवन? ठीक है, जहाँ तक मुझे पता है एडमिट कार्ड सब बच्चों के आ चुके हैं, क्या आप लोगों ने डाउनलोड किए या फिर नहीं आए हैं? टेल मी वंस। तो 40 नंबर को देखेंगे सब बच्चे, while learning about the passive voice form students learn about, student काहे के बारे में सीखते हैं बच्चों? अच्छा नहीं आए हैं, ओके ओके ठीक है, चलो ठीक है, अभी नहीं आए हैं, ठीक है, बिल्कुल सही है बच्चों। तो आप इसमें बताएँ सब बच्चे के इसमें आंसर हमारा क्या बनेगा। While learning about the passive voice form students learn about. अब देखो बाई का यूज सीखते हैं, पोजीशन ऑफ वर्ब सीखते हैं, पोजीशन ऑफ नाउन सीखते हैं, लेकिन बच्चों सबसे बड़ा होता है यूज ऑफ वर्ब फॉर्म, क्योंकि वर्ब का ही सबसे बड़ा। मैं कह दूँ आपसे कि रिया मैरिज रिंकू, अब बच्चों पैसिव बनाया, Rinku is married, Rinku is married to Riya, ये एक्टिव है, ये पैसिव बन गई। अब देखो सबसे बड़ा जो चेंज आया किसमें आया बच्चों, वर्ब में। तो हम वर्ब की फॉर्म को यूज को देखते हैं, तो सबसे बड़ा आंसर इसका फोर बनेगा। क्या ये बात करेक्ट है? ठीक है बच्चों, ठीक है, ऑल राइट, समझ में आ गई बात आपको, डी बनेगा। 15 नंबर देखेंगे सब लोग। 15 कहता है आपका students can leave the school premises at 12:30। तो देखो यहाँ पे किसका यूज किया, कैन का। कैन क्या है बच्चों, modal verb. Students ought to leave the school premises at 12:30, यहाँ पे ओट टू यूज किया गया है। तो ध्यान से देखो दोनों ही बच्चों क्या है, मॉडल वर्ब। अब देखो क्या कहता है, the two given statements can be differentiated by drawing students attention to. आप किस तरफ लेके जाएँगे उनका attention, differences in the arrangement of words नहीं, मीनिंग कन्वेड बाय मॉडल और वर्ब मॉडिफायर्स ये हो सकता है, roles of the subject and object ये तो बदला ही नहीं बच्चों, absence of the change in the verb form. तो बताइए आंसर किसका बनेगा, सेकंड बनेगा। पकड़ में आ रही है बात? तो हमने मीनिंग कन्वे किया है बाय द मॉडल वर्ब और बच्चों वर्ब मॉडिफायर से। करेक्ट एवरीवन? लेक्सिकल वर्ड वो है जो पूरे सेंटेंस का मीनिंग कैरी करता है, उसे हम लेक्सिकल वर्ड कहते हैं। जैसे लव यहाँ पे कैसा है, अगर उसे हटा देंगे तो वो मीनिंग ही समझ में नहीं आएगा।
बहुत अच्छे बच्चों। 16 नंबर को देखेंगे, which learning domain constitute higher order thinking. जरा देखो बच्चों, दो ऑर्डर थिंकिंग होती है आपकी, एक होती है हायर और एक होती है बच्चों लोअर। जरा देखो कैसे बनता है, लोअर वाले में रिमेंबर करना, चीजों को रिमेंबर करना और चीजों को बच्चों अंडरस्टैंड करना और चीजों पर रिफ्लेक्ट करना, ये सारा का सारा किसमें आता है, लोअर ऑर्डर में। लेकिन एनालाइज करना, एनालाइज करना और बच्चों उसको क्रिएट करना, तो क्रिएट करना, इवेल्युएट करना, ये आपकी हायर ऑर्डर में आ जाती हैं। सब बच्चों ने देखेंगे higher order thinking skills, lower order thinking skills. तो वो कह रहा है इसमें which learning domain constitute higher order, तो बताओ हायर ऑर्डर रिमेंबरिंग, अंडरस्टैंडिंग, ये नीचे वाले में है, एप्लीकेशन भी इसमें आएगा, एप्लीकेशन भी किसमें आएगा, नीचे वाले में, अप्लाई करना। लेकिन बच्चों ये जो इवेल्युएशन है किसमें आएगा आपका, ऊपर वाले में, तो 4 आंसर बन गया आपका। बहुत अच्छे बच्चों जी, ये मैंने बताया बच्चों आपको लोअर ऑर्डर, ये जो तीनों हैं ये लोअर ऑर्डर नीड है, ऐसे चढ़ती हैं, रिमेंबरिंग, अंडरस्टैंडिंग और application, remembering, understanding, application, reflection, lower order. और यहाँ पे एनालाइज करना, इवेल्युएट करना और सबसे लास्ट में क्रिएट करना, ये तीनों आपकी हायर ऑर्डर बनेगी। सब बच्चों को पता भी होगा, तो आंसर आपका 4 बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखेंगे सब लोग, 17, द प्रोसेस ऑफ वर्ड फॉर्मेशन। देखो बच्चों कल भी आपके पास आया था, बताओ opposites and meanings, verbs and nouns, using synonyms, euphemism, नहीं बच्चों, ए नंबर 1 पे कंपाउंडिंग आपने देखा था और एफिक्सेशन। भाई कंपाउंडिंग आप जानते हो, एक वर्ड से दो तीन वर्ड बनाते, दो मतलब एक से ज्यादा वर्ड जोड़ के हम नया वर्ड बनाते हैं। जैसे मदर से बना दिया मदर इन लो, फादर से फादर, फादर इन लो। एफिक्सेशन का मीन्स है आप एफिक्स जोड़ते हैं, जो आप प्रीफिक्स जोड़ते हैं ना और सफिक्स जोड़ते हैं, <coughs> प्रीफिक्स सफिक्स जोड़ के नए वर्ड बनाते हैं, एफिक्सेशन कहलाता है। तो आंसर क्या बन गया आपका 1। डन बच्चों। जैसे आपने सेटिस्फाई वर्ड को देखा, सेटिस्फाई, इसमें आपने प्रीफिक्स जोड़ा डिस, तो ये ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। वो आपसे अनसेटिस्फाई भी कहेगा, वो आपसे इल सेटिस्फाई भी कहेगा, इनसेटिस्फाई भी कहेगा, आपसे और भी बनाएगा। तो बच्चों सबसे परफेक्ट बनेगा आपका डिससेटिस्फाई। तो डिस यहाँ पे प्रीफिक्स है और ये एफिक्सेशन कहलाएगा। नया वर्ड आपने बना दिया, वर्ड फॉर्मेशन कर दिया यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 18 देखेंगे सब लोग और लिखा है when reading to decode means to, तो डिकोड करने का मींस क्या बनेगा? अभी भी आपने पीछे क्या पढ़ा था बच्चों, एनकोड पढ़ा था, तो खुद आंसर करो। The action used in ICT solving the complex puzzle, analyse and understand या अंडरस्टैंडिंग ऑफ फॉरेन लैंग्वेज। खुद बताओ बच्चों, डिकोड का मींस आप क्या बनाएँगे?
हंड्रेड परसेंट बच्चों सी बनेगा, एनालाइज करना और उसे अंडरस्टैंड करना, बहुत अच्छी, करेक्ट। तो देखो समझ में आ रही हैं चीजें कहीं ना कहीं, आप एनकोड समझ गए बच्चों, आप डिकोड समझ गए। और मैं आपको बता दूँ एनकोड डिकोड बेसिकली क्या है, कम्युनिकेशन के प्रोसेस हैं। किसके प्रोसेस हैं बच्चों? कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन बहुत बड़ी चीज है, क्योंकि कम्युनिकेशन का सबसे बड़ा जो हथियार होता है वो क्या होता है, लैंग्वेज। हम लैंग्वेज के थ्रू कम्युनिकेशन करते हैं, इसीलिए क्वेश्चन पूछे गए हैं आपसे। तो जो टोटल मॉडल है आपका, सेंडर, रिसीवर, मैसेज, अ, और लाइक उसका, अ, भेजने वाला प्रोसेस, इस सबको ध्यान से कर लेंगे। फीडबैक क्या होती है ये भी आपको पता होना चाहिए। नहीं बेटा, शाम को क्लास हुई थी मोनिका, कल शाम भी क्लास हमने ली थी। तो देखो बच्चों 19 नंबर को देखेंगे, स्पीकर 1। अब देखो स्पीकर वाली बात है कि स्पीकर 1 कहता है we had an enjoyable holiday this summer, this winter, बिल्कुल सही बात है। स्पीकर 2 कहता है वेयर डिड यू गो, तुम कहां गए, तो स्पीकर 1 कहता है वेयर, तो इसमें ये गलत रेस्पॉन्स आ गया कि नहीं, ये गलत रेस्पॉन्स है। स्पीकर 2 कहता है yes which place did you visit during, तो अभी असेसमेंट में कह रहे हैं कि किसके मार्क्स डिडक्ट होंगे, तो बच्चों आप खुद बताओ। स्पीकर 1 ने सही बनाया, 2 ने पूछा वेयर डिड यू गो, तो ये कहते हैं वेयर, तो बताओ किसका इसमें गलत है या दोनों का गलत है। अच्छा नोटिफिकेशन नहीं मिला, चलो कोई बात नहीं बच्चों, मिल जाएगा आपको, मैं ध्यान दूंगा इसमें अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आई है आप लोगों को। बिल्कुल बच्चों स्पीकर 1 के मार्क्स डिडक्ट होंगे 100%, स्पीकर 1 आंसर बनेगा आपका। गेटिंग बच्चों, अगले क्वेश्चन पे आ जाएंगे। अच्छा while writing, while writing ellipsis is a, ellipsis क्या है? फ्रेजल वर्ब है, सीमेंटिक लिंकर है, एडजेक्टिवल फॉर्म है, या बच्चों प्रपोजिशनल फ्रेजेस है। देखो मैं आपको बता दूं कि इसका मीन्स क्या होता है। देखो जब आप Facebook पे लिखते हैं, सीधी सी बात Facebook की करते हैं, जब आप Facebook पे लिखते हैं तो बच्चों वहां जो, अ, दूसरा पर्सन होता है उसके सामने से 3 बॉल्स आती हैं, डॉट्स आते हैं, ये 3 डॉट ऊपर नीचे होते रहते हैं, कूदते रहते हैं, और 3 ही डॉट होते हैं हमेशा। तो हम इसे क्या कहते हैं, 3 डॉट्स इन ए कॉन्टिन्यूस, कॉन्टिन्यूटी, 3 डॉट होते हैं, क्या बोलेंगे इसको, एलिप्सिस है, 3 dots in a sequence, right बच्चों, इन अ कॉन्टिन्यूटी। तो ये बेसिकली क्या दिखाता है, हम क्या सोच के लिख रहे हैं उस थॉट प्रोसेस को शो करता है। तो बच्चों बेसिकली क्या है ये, पंक्चुएशन। ये क्या है आपका पंक्चुएशन। तो देखो इसको हम क्या कहेंगे, सीमेंटिक लिंकर, बाकी तो नहीं बनेगा, ये सीमेंटिक लिंकर होगा। सीमेंटिक बता दूं मैं, सीमेंटिक का मतलब होता है मीनिंग, यानी मीनिंग को लिंक करने वाला। तो हमारा ये मतलब कोई सा भी बनेगा आपका, अगर पंक्चुएशन में कोई भी बनेगा तो सीमेंटिक लिंकर होगा।
क्या ये बात क्लियर है सब बच्चों को? तो आंसर आपका 20 का बी बना है, सेकंड बना है। तो आपको पंक्चुएशन में भी चीजें देखनी है, फुल स्टॉप क्या होता है, कोमा क्या होता है, सेमी कॉलन क्या होता है, एलिप्सिस का मीन्स क्या है। एलिप्सिस का क्योंकि पूछा गया है तो ये 3 डॉट्स होते हैं, बस इतना हमें ध्यान रखना है, ना 4 होते ना 2 होते। बहुत अच्छे बच्चों, 21 को देखो आप लोग। 21 कहता है if a longer place of writing is brief, longer place of writing, ये ब्रीफ है मतलब कंप्लीट है और बच्चों विदाउट डिग्रेशन एटसेट्रा है, तो क्या बनेगी? ये क्वेश्चन बाहर से रिपीट, फिर से रिपीट हुआ है, ये बच्चों रिपोर्ट बनेगी, आपको ऑलरेडी पता है। देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 22, the politician had been making promises long before election time. जैसे अभी इलेक्शन आने वाले हैं, आपने देखा है हम टैबलेट बांटेंगे, हम मोबाइल बांटेंगे, ये सब कुछ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हम आपको ये भी देंगे, हम वो भी देंगे, आपकी जिंदगी को खुशहाल बना देंगे, ये सारी पार्टीज कह रही हैं, केजरीवाल भी कह रहे हैं, उधर योगी जी भी कह रहे हैं, मोदी जी भी। तो बताओ ये स्टेटमेंट किस टेंस में है बच्चों? पॉलिटिशियन हैड बीन मेकिंग, इस वाले सेंटेंस को बताना है आपको, इस वाले को। Politician had been making promises long before the election time, past continuous है, प्रेजेंट परफेक्ट है, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है, या बच्चों पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस है। वेरी गुड, बिल्कुल सही है बच्चों, ये पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस बनेगा। तो ऐसे क्वेश्चंस भी ध्यान रखेंगे आप, क्योंकि ये भी आपसे पूछे जाते हैं और ज्यादातर पेपर 1 में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 देखेंगे सब बच्चे, gender sensitisation in the school curriculum implies. तो बच्चे क्या इंप्लाई करता है जेंडर सेंसिटाइजेशन? तो अगर मैं देखूं तो सेंसिटाइजेशन होता है बच्चों सेंसिटिव होना जेंडर के बारे में। जेंडर क्या होता है आपका, एक तरह से, अ, मेल फीमेल होने वाला या लिंग हम कह देंगे। तो देखो इससे क्या है, इस ये करिकुलम में क्या दिखाता है, children should be differentiated boys girls, नहीं। सेक्स एजुकेशन फ्रॉम प्राइमरी, नो बच्चों। Respectful approach towards defining gender roles, ये 100% है, थर्ड बनेगा आपका। जब हम एक रेस्पेक्टफुल अप्रोच बनाएंगे डिफाइनिंग जेंडर रोल्स में, तो बच्चों ये हमारा जेंडर सेंसिटाइजेशन बनेगा। जैसे हम कहते हैं ना कि भाई सब्जी बनाने का काम लड़कियों का होता है, झाड़ू लगाने का काम लड़कियों का होता है, है ना, अ, कपड़े सिलने का काम लड़कियों, तो ये जेंडर सेंसिटाइजेशन हमने गलती कर दी है यहाँ पे। लेकिन बड़ी बात है इसको लड़के भी कर सकते हैं, है ना, समझ में आ रही है बात आपको? तो यही जेंडर सेंसिटाइजेशन, रेस्पेक्टफुल अप्रोच उस पर शो करना, लड़का पढ़ता है तो लड़की पढ़ सकती है। अगले क्वेश्चन पे आएंगे बच्चों, identify where the collective form is an error. मतलब यहाँ पे कलेक्टिव नाउन की एरर है। देखो किसमें आया है, मैं आपको बता दूं, ये बच्चों क्वेश्चन आया आपका CTET में, क्योंकि इसमें CTET से बाहर के क्वेश्चन है ही नहीं। ये 2013 के अराउंड का क्वेश्चन है। होस्ट ऑफ एंजल्स ये बिल्कुल सही है, कांग्रेस ऑफ बेबून्स बिल्कुल सही है, शॉल ऑफ फिश बिल्कुल, लेकिन बच्चों डक्स का कभी क्लच नहीं होता, इसको हम कहते हैं फ्लोक। बर्ड्स का जो होता है वो फ्लोक बनता है ग्रुप, तो डक्स का फ्लोक बनेगा या बेडलिंग बनेगा।
ऑलराइट बच्चों, तो आंसर हमारा थर्ड हो गया यहाँ पे, करेक्ट। अब 25 को देखोगे, an exemplar of a question to funnel और restrict a din respondents answer is an. ये example of the question to funnel और रेस्ट्रिक्ट अ डिन, पता नहीं ये डस्टबिन क्या लिखा है। Response answer is what do you think of the weather, how many books are there, tell me what your recent holiday, how are. ये पता नहीं क्वेश्चन कैसे बनाया है, क्या इसमें पूछ रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कोई बात नहीं, क्वेश्चन 24 5 को छोड़ देते हैं। ओके देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर 26 से 24 तक, 34 तक आपके पास पैसेज है, ये पैसेज आ गया है। एक बार जरा मुझे सब बच्चे बताएँ, क्या ये आपको दिखाई दे रहा है पैसेज या नहीं दे रहा है? अगर दे रहा है तो अच्छा, क्लियर क्वेश्चन नहीं है आकांक्षा, क्वेश्चन नहीं समझ आए हैं, चलो इसको छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये बच्चों ये तो आगे भी आपका पैसेज ही है 35 टू 40। आज बाकी क्वेश्चन ये सारे पैसेज से उन्होंने बना दिए हैं, पैसेज को हटवाते हैं इससे आज, कोई बात नहीं है। तो बच्चों ठीक है, इन क्वेश्चंस को यहीं तक करते हैं, नो प्रॉब्लम, तो कोई बात नहीं है। तो हमने लगभग 25 के अराउंड क्वेश्चंस किए हैं, इतने क्वेश्चंस काफी हैं एक दिन के लिए, नो प्रॉब्लम। पैसेज को हटवा देंगे इससे क्योंकि छोटा हो जाता है काफी फोन साइज। तो बच्चों ठीक है, आज इतना ही वर्क करते हैं और मिलते हैं फिर कल। डन बच्चों, तो आज इतना ही करते हैं, थैंक यू सो मच। तो कल, अ, इवनिंग में चलो फिर से मिलते हैं, क्लास करते हैं अपनी, और बढ़िया से वर्क करते रहो। आपको बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करना है, ये बात ध्यान रखनी है। लगातार वर्क करो, कहीं से भी अपने पेपर उठाओ, क्वेश्चन उठाओ और उनको लगातार वर्क में रखो। जी बच्चों इवनिंग में मिलते हैं। इसको लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और इवनिंग में फिर से मिलते हैं। थैंक यू बच्चों, हैव अ ग्रेट टाइम, बाय बाय।